जीद फिक्स पसीना भाना तुम्हें भीड से अलग बना सकता है और एक घंटा पूरे दिन का सिर्फ चार परसेंट टाइम होता है रिजल्ट एक रात में नहीं आता कई वर्काउट सेशन लगते हैं रिजल्ट वर्काउट तब शुरू होता है जब तुम्हें लगता है कि मैं ठब गया हूँ अगर तुम चिम करने के बाद भी सुन्दर दिख रहे हो ना इसका मतलब तुमने इमानदार इसे चिम नहीं किया तुम्हारी बोडी ही तुम्हारा पहला घर है जिसमें तुम रहते हो इसकी दिवारे मजबूत बनाओ बढ़ाई भी जरूरी है लेकिन बिग बाइसेप भी कुछ लोग चाते हैं कि बोडी अपने आप बन जाएगी उसके बाद की महनदी तुम्हें बोडी बिल्डर मनाती है जब दुनिया सुबस चार बचे नीन के आगोस में सो रही हो तब सरीर में महनद का हार्मोन दोरता है जब लोग ये कंप्लेन करते हो कि आज गर्मी है उमस है, सर्दी है उस वक्त तुम्हारा अपने आपको पसीने में तपाना बोडी बिल्डर एक चीज अच्छी तरह जानता है कि धर्द कुछ मिनट या कुछ घंटे का ही है लेकिन उसको प्राउड हमेशा रहेगा क्योंकि वो भीड से अलग दिखेगा उसका confidence level high होगा जब तुम stress में रहो तब तो repetition जादा मारो जब तुम्हारे दिमाग से signal आए कि जोर आ रहा है तब बोलने अपने आपको अभी तो मज़ा आ रहा है कभी भी अपने workout से cheat मत करना ये कोई girlfriend बोई friend नहीं है ये तुम खुद हो अगर करना है तो करना है जुनुन वाले रोग अपने आपको train करते हैं और आल सी लोग complaint करते हैं जब तुम्हें धर्द हो तो सोचना कि ये तुम्हारी कमजोरी थी जो पसीने से बाहर निकल रही है ये पसीना नहीं है ये तुम्हारी extra चरबी रो रही है जितना तुम अकेले में पसीना बहाऊँगे उतना ही तुम किसी दुश्मन के सामने कम खून बहाऊँगे कमांडो को सिखाया जाता है ये एक बोडी बिल्डर इस बात को अच्छी तरह से जानता है पर यहाँ पर तुम्हारा दुश्मन तुम खुद हो अपने आप से हार जाओगे तुम दुनिया तो जीत ही जाएगी फिटनेस का मतलब यह नहीं कि मुझे दूसरों से अच्छा दिखना है फिटनेस का मतलब यह है कि मुझे अपने आप को कल से बहतर दिखाना है जैसा मैं कल था यतनी पावर मेरे सरीर में कल थी उस से जाना आज होनी चाहिए तुम्हारा हाड़ वर की तुम्हें सिक्स पैक दिला सकता है आज घर पर बता देना कि मम्मी जिम जा रहा हूँ लेट आउंगा रास्ते में जाते जाते सोचना कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ किसने मुझे को धोका दिया है मेरा किसने अफमान किया है मुझे किसने सबसे ज़्यदा रूलाया है और अपनी हर एकसरसाइज को फिर अलग लग नाम देना जब भी फुस्ट अप लगाओ तब वो दिन याद करना जब तुम्हारे दोस्तों ने तुमको मरियल कहा था जब भी एप्स रगाओ अपने प्यार वाले धोके को याद करना जब भी रनिंग करो वो दिन याद रखना जब तुम्हें दोबा लेने जाना था और तुम्हारी बस चूट गई थी अपने आपका एक रूटीन मनाओ और इन सब को फिर से कल से रिपीट करना दर्ध कुछ देर होता है लेकिन प्राउड हमेशा रहता है कि मैं दूसरों से बहतर हूँ, मैं दूसरों से ज्यादा फिट हूँ और तब तुम्हें वो सब करने का जो तुम पहले नहीं कर पाते थे ये कोई फर्जी चीज नहीं है, ये कोई मजाक नहीं है, तुमारी ट्रेनिंग है, एक चीता की तरह ट्रेन होना है तुमें, जवान होना तुम तो जवान की तरह करो, अगर साथ बार गिर के तो आठी बार उड़ जाओ, लाइफ में उस चीज को करने में सबसे ज़्यादा तो तुम्हें कुछ बोलने की जरुवत नहीं पड़ेगी अपने आप दिख जाएगा और सुन आसे ये कच्रा पट्टी खाना बंद तुम कैसे दिखते हो यह उससे डिशाइड होता कि तुम क्या खाते हो कितना पसीना बहाते हो क्या सोचते हो और सुन भाने मारना बंद कर तुम जिद्धी है तुझे सबसे अलग दिखना है कोई देखे तो लगे कि चटान का बना इंसान है ये एक बार धखा मार अपने आपको वर्काउट करने के लिए फिर तु अपने आप पसीना बहाएगा और अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करके तीट फिक्स